हेलो बच्चों नमस्ते कक्साचार हिंदी तो इस्टुडन पार्ट दो हमारा टेक्स्बुक में पूर्णा हो गया है तो हम अब एक्सेसाइज के और जाएंगे तो जो उनके रिलेटेड एक्सेसाइज है वह हम समझेंगे तो बच्चों पहले एक्सेसाइज समझ लो फिर एक्सरों में आपको नोट में लिखना होगा उके इस्टुडन तो हमारा पेपर बेटन वाइस प्रस्चन एक और बौ और को आज हमें तीनों देखेंगे तिक है तो प्रस्चन एक और होता है हमारा एम सी क्यू का तो चलो एम सी क्यू देखें तो बच्चों प्रस्चन एक और विभाग और एम सी क्यू नमबर एक है ए अक्सर को अंग्रे जी में कैसे लिखा जाता है अगर उपर एक मात्रा होती है तो होता है अई तो डबल ए लगता है ठीक है तो ए दो बी एच ए अक्सर को हिंडी में कैसे लिखा जाता है तो जो भ पे टिक क्या है कविकल भ वह सही है नमबर तीन में है जो अक्सर को अंग्रे जी में कैसे लिखा जाता है अ जे ए ब जेड ए का ल ए अविकल जे ए जो को जे ए अंग्रे जी में लिखा जाता है चार नमबर तो अक्सर को अंग्रे जी में कैसे लिखा जाता है डा को अंग्रे जी में डी एच ए ऐसे लिखा जाता है ब विकल जी है ल अक्सर को गुजराती में कैसे लिखा जाता है तो जो का विकल दे लह जो बताया गया है वो हिंडी है तो उनको गुजरती में कविकल्ब में जैसे लिखा है ऐसे लिखा जाता है बविकल्ब हमारा होगा सही जोड मिलाओ तो नमबर एक है दिस ती एच आई एस नमबर दो है धेट ती एच एटी तो ती एच आई एस को हिंडी में बोलते हैं यह और उनका इंगलीज होगा दिस फिर धेट का हिंडी होगा वह तो मैंने उनके सामने जोड़ा है तीन नमबर है आई एन इन इन यानि अंदर चार नमबर ओ एन अन यानि उपर तो मैंने उपर के सामने जोड़ा है पाँच नमबर में लिखा है वाई ओ यू यू यानि तुम तो तुम के सामने जोड़ा है फिर अगर ऐसे हो वाई ओ यू आर यूर यूर यानि तुम्हारा और यू यानि तुम फिर यहाँ पे आई जो आप गुजराती में बोलते हो हू आई को हिंदी में करते हैं मै आठ नमबर में हैं माई माई गुजराती में आप बोलते हो मारू और हिंदी में बोलते हैं मेरा ठीक है तो इसी तरह जैसाई जोड आपको इंगलीज के सामने हिंदी डूंट कर जोड़ना है कब इकलब होगा खाली जगह बढ़िये जिसमें ब्रेकेट दिये गए है नोट में अगर आप काउंस नहीं लिकोगे तो चलेगा एक में लिका है यह गाए है खाली जगह पूछ लंबी है इनकी या तो इसकी क्या रहेगा बच्चो यह गाए है इसकी पूछ लंबी है इसकी दो हैं ये कुट्टे है खाली जगह मुँ में रोटिया है इनके या तो इसके ये कुट्टे है इनके मुँ में रोटिया है बच्चो इनके तीन खाली जगह चोटी हो तुम या तो आप तुम चोटी हो चार नमबर खाली जगह लड़के है मैं या तो हम तो ऐसे लगा कर आपको पहले मेच करके देखने का कि ये सेंटेंस हो रहा है सही तो जैसे मैं लड़के है ये नहीं हो रहा हम लड़के है तो हम लगेगा खाली जगह विद्यारती है हम विद्यारती है तुम विद्यारती हो आज सकता है लेकिन हम विद्यारती है लगा हुआ है इसले इसमें हम विद्यारती है स्टुडांट अच्छे अक्सरों में नोट में लिखना है ओके थेंक्यू